Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये Anatomy and physiology का छठा वीडियो है। यूथ कंपटीशन से प्रैक्टिस करा रही हूँ। जैसा कि आज का सेशन जो है 2-3 वीडियो हो गया आपका muscle से रिलेटेड। एंड आज के सेशन में 25 MCQ questions है। सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। एंड चाहे MP वर्ग 2-3 हो, UPTGT, UPLT grade, BPSC TRE 4 and अन्य सभी स्टेट के फिजिकल एजुकेशन कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेली बेसिस मेरे साथ जुड़े रहिए एंड डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कीजिए। थ्योरी सेशन देखना चाहते हैं तो चैनल के Playlist में जाइए, सभी थ्योरी कंप्लीट कराया गया है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। कम से कम 1000 1500 क्वेश्चंस हैं Anatomy physiology के। किसी ने कमेंट किया हुआ था कि कितने क्वेश्चंस हैं, तो सभी को मैं step by step chapter wise complete करा रही हूँ, आप टेंशन न लीजिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है, हृदय की मांसपेशियां किस प्रकार की होती हैं? What type of muscle does the heart have? दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हृदय की मांसपेशियां जो संरचना में ऐच्छिक की तरह होती हैं बट कार्य जो है अनैच्छिक की तरह करती हैं। ये अनैच्छिक प्रकार की होती हैं और ये एक केंद्रक उपस्थित होता है जो चारों तरफ से सार्कोलेमा द्वारा घिरी होती हैं। इन पेशियों में स्वतः ही संकुचन निरंतर होता रहता है एक लय में, रिदम के द्वारा, जो जीवन के आरंभ से मृत्यु तक चलता रहता है। ये पेशियां अनैच्छिक एवं कभी न थकने वाली होती हैं। जैसा कि आप जानते हैं तीन प्रकार की पेशियां पाई जाती हैं, रेखित, अरेखित और हृदय पेशियां। एंड रेखित पेशी को हम skeletal muscles, voluntary muscles, involuntary sorry दोस्तों वॉलेंट्री muscles, striated muscles कहते हैं, जो इच्छा अनुसार काम करते हैं, जैसे हाथ, पाँव, चेहरे की हड्डी पेशियां, जो सेंट्रल nervous system इसको नियंत्रण करता है। दूसरा होता है आपका अनैच्छिक, जो अरेखित पेशी होती है, जिसे involuntary, unstriated, non striated smooth muscles बोलते हैं, जो अपने आप कार्य करता है। और यह अंदरूनी अंगों जैसे कि आपका छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट की पेशी, फेफड़ों, लीवर, ये सभी में पाई जाती हैं। एंड ये भी जो है आपका ANS यानी ऑटोनॉमिक nervous system के द्वारा संचालित होता है। एंड इसमें लाल पेशी तंतु पाई जाती है, जबकि स्केलेटल मसल्स में श्वेत पेशी तंतु ज़्यादा पाया जाता है। तीसरा होता है हृदय पेशियां, जो आपका अनैच्छिक की तरह काम करती है और धीमा संकुचन होता है। इसमें लैक्टिक एसिड नहीं बनता है। लैक्टिक एसिड ओनली आपका स्केलेटल मसल्स में बनती है, क्योंकि उसमें श्वेत पेशी तंतु ज़्यादा होता है। एंड हृदय पेशियों में सर्वाधिक लाल पेशी तंतु पाया जाता है, याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा रेड muscle फाइबर किसमें पाया जाता है? हृदय पेशियों में।
एंड जो अरेखित पेशी और हृदय पेशी दोनों आपका ANS यानी कि ऑटोनॉमिक nervous system के द्वारा संचालित होता है, जबकि जब आपका रेखित पेशी जो स्केलेटल कंकाल मांसपेशियां हैं वो CNS यानी कि सेंट्रल nervous system के द्वारा संचालित होता है। हृदय पेशियां तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। एपिकार्डियम जो सबसे बाहरी परत होता है पेरिकार्डियम के तीन परतों से मिलकर बना होता है, जिसके बीच में सीरस नामक पदार्थ भरा रहता है जो हृदय को बाहरी आघातों से रक्षा करता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, पेशी विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? तो दोस्तों पेशी विज्ञान यानी किनसियोलॉजी का जो जनक है वो अरस्तु को बोला जाता है, फादर ऑफ किनसियोलॉजी। एंड प्राणी का शरीर किस प्रकार बल पैदा करके शरीर को गति प्रदान करता है, इन सभी क्रियाओं का अध्ययन पेशी विज्ञान यानी किनसियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, पेशी विज्ञान यानी गति विज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो पेशी विज्ञान के अंतर्गत यहाँ पे किनसियोलॉजी होगा दोस्तों, यहाँ पे मायोलॉजी नहीं होगा, ठीक है। पेशी विज्ञान यानी कि किनसियोलॉजी के अंतर्गत गति का अध्ययन किया जाता है। गति, जिसे किनसियोलॉजी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों काइनेसिस और लोगस से मिलकर बना है। काइनेसिस का अर्थ होता है गति और लोगस का अर्थ होता है ज्ञान, यानी कि गति के अध्ययन से इसका अर्थ हो जाता है। पेशी विज्ञान शरीर की जीव विज्ञानी यांत्रिकी रचना तथा गति से संबंध रखता है। पेशी विज्ञान में उपकरणों तथा वस्तुओं का उपयोग करके मानव निष्पादन का अध्ययन किया जाता है। प्राणी का शरीर किस प्रकार बल पैदा करके शरीर को गति प्रदान करता है, इन सभी क्रियाओं का अध्ययन पेशी विज्ञान यानी किनसियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, मांसपेशियों के तंतु के संकुचन एलिमेंट को क्या कहते हैं? तो संकुचन एलिमेंट कॉन्ट्रेक्टाइल एलिमेंट्स यानी कि जो सिकुड़ा हुआ तत्व होता है, कौन सिकुड़ता है उसमें? तो एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन फिलामेंट पर फिसलने पर मसल्स जो है कॉन्ट्रैक्ट होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? मायोफाइब्रिल यानी कि मसल्स फाइबर पेशीय तंतु कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगर संकुचनशील यूनिट की बात करेगा, इकाई की बात करेगा तो सार्कोमियर हो जाएगा, जबकि संकुचनशील एलिमेंट की बात है यहाँ पे मायोफाइब्रिल आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, मानव शरीर रचना एनाटॉमिकल भाषा में हृदय मांसपेशी को क्या कहते हैं? तो एनाटॉमिकल भाषा में हृदय मांसपेशी को मायोकार्डियम कहते हैं। यह मायोकार्डियम हृदय पेशियों की बनी एक हृदय भित्ति यानी दीवार का मध्य स्तर होता है। जैसे कि जानते हैं कि बाहरी स्तर को एपिकार्डियम कहते हैं, मध्य स्तर को मायोकार्डियम और आंतरिक स्तर को एंडोकार्डियम कहते हैं। रचना में जो हृदय पेशियां होती है रेखित पेशियों की तरह होती हैं, परंतु इनका जो संकुचन है अनैच्छिक की तरह होता है।
क्वेश्चन नंबर 6 है, मांसपेशियों को पूर्ण टोन रखने का एकमात्र उपाय क्या है? तो दोस्तों मांसपेशियों को पूर्ण टोन रखने का एकमात्र उपाय है उचित और पर्याप्त व्यायाम करना। ठीक है, doing proper and adequate exercise. यानी कि आपको पेशी जो है हमारी कभी भी पूर्ण रूप से विश्रामावस्था में नहीं होती। हम सोते भी रहते हैं तो भी वो कुछ न कुछ अपना कार्य करती रहती है। आभासी रूप से विश्रामशील पेशी में भी हल्की सी संकुचन की स्थिति बनी रहती है। जैसे हम सोते रहते हैं तो भी हमारा हृदय धड़कता रहता है, पाचन क्रिया संपन्न होती रहती है और सभी क्रियाएं भी संपन्न होती हैं जो दिखाई नहीं देती हैं, जिसे पेशी तान या टोन कहते हैं। पेशी तान पेशी की आंतरिक विशेषता नहीं है, अपितु यह तंत्रिका क्षेत्र की एक प्रतिवर्ती क्रिया के रूप में होती है। इस पेशी टोन के फलस्वरूप पेशी जो है उद्दीप्त होने पर बलपूर्वक सिकुड़ने के लिए तत्पर होती है। पेशी को टोन रखने के लिए उचित और पर्याप्त व्यायाम करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 7 है, पूर्ण मांसपेशीय टोन इनमें से किससे सर्वाधिक संबंधित होता है? तो दोस्तों प्रत्युत्तर समय से, रिएक्शन टाइम से, रिस्पॉन्स टाइम या रिएक्शन टाइम से सबसे ज़्यादा प्रभावित संबंधित होता है। क्वेश्चन नंबर 8 है, शरीर के किस भाग में बृहद और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं? तो यहाँ पे बड़ी which part of the body are large and strong muscles found. तो या ये आपका निम्न भाग में पाई जाती है। यहाँ पे मजबूत की भी बात कहा है। सबसे बड़ी मसल्स आप जानते हैं आपके हिप की ग्लूटियस मैक्सिमस होती है, सबसे लंबी सार्टोरियस होती है, सबसे छोटी कान की स्टेपेडियस होती है, सबसे मजबूत मसल्स निचले जबड़े की मसेटर मसल्स होती हैं। यहाँ पे पूछा है कि बृहद और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं किस भाग में, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका निम्न भाग में। निम्न भाग में जैसे कि बृहद और मजबूत मांसपेशियां पाई जाती हैं, जैसे कि हमारा जो जांघ की फीमर हड्डी होता है, सबसे लंबी और भारी हड्डी होता है, और उस पर जो चढ़ी हुई मांसपेशी होती है क्वाड्रिसेप्स मसल्स होता है, जो चार मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis. ये क्वाड्रिसेप्स मसल्स फिमोरिस पेशी यानी जांघ की एक बड़ी और शक्तिशाली पेशी होती है। क्वेश्चन नंबर 9 है दोस्तों, जो क्वाड्रिसेप्स मसल्स होती है वो जो ग्रुप होती है वो हिप को जो है मोड़ने और घुटने को विस्तार करने में काम आती है। क्वेश्चन नंबर 9 है, लाल तंतु से बने स्लो ट्विस्ट मांसपेशियां उपयुक्त होती हैं।
Slow twitch muscles made of red fibre are suitable for. तो आपको पता है हमारे मसल्स फाइबर दो प्रकार के होते हैं, red muscle fibre, white muscle fibre. जो वाइट muscle फाइबर होती है वो फास्ट ट्विस्ट यानी तेजी से संकुचित होती है, ज़्यादातर कंकाल पेशियों में पाई जाती हैं और ये अनएरोबिक क्रियाओं जिसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कार्य होता है, बहुत स्ट्रेंथ वाली क्रियाओं में एक्टिव रहता है जिसमें लैक्टिक एसिड बनता है। जबकि लाल पेशी तंतु जो रेड muscle फाइबर होता है वो स्लो ट्विस्ट धीरे धीरे संकुचित होता है। यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में वायवीय क्रियाएं जो एरोबिक क्रियाएं होती हैं, जैसे कि 5000 मीटर दौड़, मैराथन दौड़, जॉगिंग, साइकिलिंग जो है एंडोरेंस वाले खेलों के लिए उपयुक्त होती हैं। तो यहाँ पे सहन शक्ति के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 है, स्केलेटल मसल्स द्वारा प्रत्येक centimetre square cross sectional area द्वारा कितनी मात्रा में तनाव आरोपित किया जा सकता है? तो इसमें 3 से 4 किलोग्राम तनाव आरोपित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 11 है, मांसपेशियों में कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं? Which protein are found in muscles. तो फिलामेंट पूछना चाहिए तो यहाँ पे प्रोटीन पूछा है, तो भी यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका मांसपेशियों में एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट पाया जाता है। एक्टिन के भी दो प्रोटीन होते हैं, ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन, याद रखिएगा। तो एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन फिलामेंट पे फिसलने पर मसल्स जो है वो कंट्रैक्ट होता है। क्वेश्चन नंबर 12 है, टेनिस फोरहैंड में कौन सी वक्ष पेशी का प्रयोग किया जाता है? Which chest muscles is use in the tennis forehand. तो टेनिस फोरहेड जो है में यानी कि उसमें हम थ्रोइंग जैसा इवेंट करते हैं तो उसमें पेक्टोरेलिस मेजर जो है हमारे वक्ष की पेशी का क्या नाम है? पेक्टोरेलिस मेजर, जो थ्रोइंग मसल्स कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 13 है, एक स्थान पर जॉगिंग करने से क्या होता है? तो दोस्तों एक स्थान पर आप जॉगिंग करेंगे तो घुटने के पीछे के अतिरिक्त सभी मांसपेशियां मजबूत हो जाती हैं, यानी मेरे आपके बॉडी के सभी मांसपेशियां मजबूत हो जाएंगी सिवाय आपके घुटने के पीछे के अतिरिक्त जो गैस्ट्रोनेमियस होती है, यानी कि सभी मांसपेशियां गतिशील होती हैं और धीरे धीरे दृढ़ हो जाती हैं घुटने के पीछे के अतिरिक्त। क्वेश्चन नंबर 14 है कि मानव शरीर में मांसपेशियों के जोड़ों की संख्या कितनी होती है? जैसे कि हमारे समस्त शरीर के भार का 45% भाग मांसपेशियों का पाया जाता है, उसमें से 40% केवल कंकाल मांसपेशियों का स्केलेटल मसल्स का पाया जाता है। कुल 639 मांसपेशियां पाई जाती हैं, इसमें से 400 केवल कंकाल मांसपेशियां पाई जाती हैं और इसमें जो जोड़ीदार पेशियों की संख्या होती है 320 होती है। तो यहाँ पे 300 उसके आधार पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 15 है, भारी व्यायाम के समय इसकी ओर रक्त की आपूर्ति होती है। जब कोई आप भारी व्यायाम करते हैं, during heavy exercise the blood supply to which organ increase, तो ये कंकाल मांसपेशियों की तरफ ज़्यादा रक्त आपूर्ति होती है, कंकाल मांसपेशियों की तरफ। यानी कि ऐच्छिक मांसपेशियां जो वॉलंटरी मसल्स को धारीदार मांसपेशी, स्केलेटल मसल्स या कंकाली पेशियां कहा जाता है, क्योंकि ये अस्थियों से जुड़ी होती हैं। इन पेशियों को कायिक पेशियां भी कहा जाता है क्योंकि यह शरीर को गति प्रदान करती हैं। हमारे हाथों, टांगों, चेहरे की मांसपेशियां ऐच्छिक होती हैं। व्यायाम के समय कंकाली मांसपेशियों में रक्त की आपूर्ति बढ़ जाती है। व्यायाम के दौरान सबसे अधिक रक्त आपूर्ति होती है कंकाली मांसपेशी में, फिर हड्डी में, उसके बाद त्वचा में होती है, जबकि गुर्दे और आंत में रक्त आपूर्ति कम हो जाती है, किंतु मस्तिष्क में रक्त आपूर्ति का प्रभाव नहीं पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 16 है, कौन सी पेशी केवल तंत्रिकीय तंत्र द्वारा उद्दीप्त करने से ही आकुंचित होती है? तो अभी मैं जस्ट बताई थी, which muscle contract only when stimulated by the nervous system. तो दोस्तों जो आपका कंकाली मांसपेशी होती है, यहाँ पे कंकाली मांसपेशी यानी स्केलेटल मसल्स आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो कंकाली मांसपेशी होती है वह सेंट्रल nervous system से संचालित होती है, यानी हमारे इच्छा अनुसार जैसे आप सोचेंगे वैसे ही आपका हाथ पैर काम करेगा मसल्स। और जबकि जो स्मूथ मसल्स होती हैं और रेखित पेशी और हृदय पेशियाँ वो दोनों संचालित होती हैं ऑटोनॉमिक nervous system ANS के द्वारा, क्योंकि ये हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं करती हैं, हमेशा निरंतर कार्य करती रहती हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, लीन बॉडी मास है। तो दोस्तों लीन बॉडी मास जो है वह शरीर के पेशी, हड्डी और दूसरे वसा रहित टिश्यू के जो मेल होता है उसको लीन बॉडी मास कहते हैं, और इसको बॉडी कंपोजिशन भी अंतर्गत भी रखा जाता है। और टोटल बॉडी मास का LBM यानी लीन बॉडी मास 60 से 90% होता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, यदि जोरदार काम करने से पेशी को चोट पहुंच जाती है तो व्यायाम कितने घंटों के बाद किया जा सकता है? इस कंडीशन में 48 घंटे के बाद ही यानी 2 दिन के बाद ही व्यायाम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, मानव शरीर में सबसे बड़ी पेशी कौन सी होती है? Which of the largest muscle in the human body. अब सबको पता है हिप मसल्स यानी कि जो आपका नितंब की पेशी होती है जिसे हम ग्लूटस मसल्स कहते हैं। तो इसमें से ग्लूटस भी 3 प्रकार की होती है मसल्स, ग्लूटस मसल्स भी 3 प्रकार की होती है, जो ग्लूटस मैक्सिमस, ग्लूटस मीडियस और ग्लूटस मिनिमस। तो ग्लूटस मैक्सिमस जो है शरीर की सबसे बड़ी मसल्स होती है हिप की, एंड जो ग्लूटस मिनिमस होती है कूल्हे की सबसे छोटी और गहरी मसल्स होती है। क्वेश्चन नंबर 20 है, पेशी रेशाओं में बसा हुआ प्रोटीन होता है। तो एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट होता है, एक्टिन और मायोसिन। यहाँ पे उपरोक्त दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
प्रोटीन का गोलाकार रूप जो टारपिनन भी कहा जाता है, एक्टिन, कैल्शियम तथा रेशेदार प्रोटीन टर्पोमाइसिन को भी जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, टेनिस एल्बो क्या है? दोस्तों यह एक अति प्रयोग से होने वाला इंजरी है, यानी ओवर यूज इंजरी है, बार बार प्रयोग करने से होने वाला चोट है। टेनिस एल्बो आपकी कोहनी के जोड़ और कलाई को सीधा करने हेतु प्रयोग किए जाने वाली मांसपेशियों के अत्यधिक प्रयोग के कारण होता है। ऐसी कोई भी गतिविधि जिसमें कलाई को बार बार मोड़ना पड़ता हो, यह चोट टेनिस या रैकेट के प्रयोग द्वारा खेले जाने वाले अन्य खेलों को खेलने वाले व्यक्तियों में उत्पन्न आम बात है, इसलिए इसका नाम टेनिस एल्बो रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 22 है, कौन सा खेल है जो आमतौर पर घुटनों की चबनी हड्डी की चोट से संबंध है? Which sports are most commonly associated with patella bone injury? Patella जो घुटने के ऊपर होता है ढक्कन जैसा, उसे पटेला बोन कहते हैं। इसको हिंदी में चबनी यहाँ पे प्रिंट हुआ है, तो पटेला की बात कर रहा है। तो घुटने की जो पटेला हड्डी की चोट है किस खेल से संबंधित है? यह फुटबॉल और टेनिस दोनों से संबंधित है। तो बी और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। फुटबॉल और टेनिस दोनों से संबंधित है, यहाँ पे बी और सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे चबनी हड्डी पटेला को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 23 है, एचिलिस टेंडनाइटिस के प्रभाव को कम करने से क्या मजबूत होता है? तो दोस्तों एचिलिस टेंडन जो है एड़ी की हड्डी के जोड़ों पर पाई जाती है, जो शरीर की सबसे बड़ी मजबूत टेंडन होती है। इसके प्रभाव को कम करने से पिंडली की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। पिंडली की मांसपेशी को हम गैस्ट्रोनीमियस कहते हैं, कॉफ मसल्स, यह मजबूत होता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा प्रवाहित करने का स्थानीय प्रभाव नहीं है? Which of the following is not a local effect of energy delivery? तो दोस्तों ऊर्जा प्रवाहित करने का स्थानीय प्रभाव कौन नहीं है? तो यहाँ पे muscle स्पाज्म में कमी, जो क्रैम्प होता है वो भी एक स्थानीय है, कहीं कहीं आता है। सॉफ्ट टिश्यू की लचीलेपन, सॉफ्ट टिश्यू कहते ही आपने देख लिया कि स्थानीय प्रभाव है। Cell मेटाबॉलिज्म दर में कमी, ये भी स्थानीय प्रभाव है। तो स्थानीय प्रभाव कौन नहीं है ऊर्जा प्रवाहित करने का? तो muscle टोन का बढ़ना, क्योंकि muscle टोन समस्त बॉडी में होता है, एक जगह नहीं होता, इसलिए ये स्थानीय प्रभाव नहीं है। यानी कि समानता शरीर में कुछ तनाव की स्थिति में मांसपेशी रहती है, जिसे मांसपेशी स्फूर्ति कहते हैं, muscle टोन। muscle टोन का अक्रियाशील मांसपेशी विस्तार के दौरान मांसपेशी स्फूर्ति प्रतिरोध की एक मात्रा पर निर्भर करती है। यानी कि जब हम सोए रहते हैं, कुछ भी एक्टिविटी नहीं करते हैं, तब भी हमारे मांसपेशी में हल्का हल्का जो संकुचन होता रहता है, जिसे हम muscle टोन कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 25 है, व्यायाम के दौरान मांसपेशी में या तंत्रिका कोशिका में जो विद्युतीय क्रिया उत्पन्न हो जाती है उसे क्या कहते हैं? During exercise electrical activity is generated in a muscles or nervous cell which is called. जो विद्युतीय क्रिया उत्पन्न होती है उसे हम एक्शन पोटेंशियल कहते हैं। जब विद्युतीय क्रिया उत्पन्न होती है तो हमारे जो मसल्स में एक्शन पोटेंशियल आता है तभी हमारा मसल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होती है। मैंने आपको nervous system वाले वीडियो जो थ्योरी सेशन है उसमें न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो वीडियो है उसको देख लीजिएगा, ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का मतलब होता है न्यूरॉन और मसल्स दोनों का जोड़, यानी कि तंत्रिका कोशिका और मांसपेशी का जोड़। न्यूरोमस्कुलर यानी तंत्रिका कोशिका तथा मांसपेशी का तंतु का जोड़, और न्यूरोमस्कुलर जंक्शन या मांसपेशी युग्मन कहलाता है। यानी कि तंत्रिका कोश गामक तंत्रिका जो मोटर नर्व होता है जो संदेश को एक्शन पोटेंशियल के माध्यम से, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे न्यूरॉन जो है तीन प्रकार की होती हैं, sensory neuron, motor neuron, intermediate neuron. Sensory neuron का क्या कार्य क्या होता है कि हमारे ज्ञानेंद्रियों से जो सेंस ऑर्गन है उनसे संदेश को लेकर के सेंट्रल nervous system तक पहुंचाता है और सेंट्रल nervous system से उस पर काम करके उन सूचनाओं को हमारे बॉडी यानी कि पेशियों तक पहुंचाता है, जिसके आधार पर हमारी पेशियां जो है वो कंट्रैक्ट होती हैं, कार्य करती हैं। तो जो मोटर नर्व है जो संदेश को एक्शन पोटेंशियल के माध्यम से एक्सान से होते हुए कहाँ पहुँचाते हैं, मांसपेशी तक ले जाती हैं, जिसकी वजह से मांसपेशी संकुचित होती है। मांसपेशी तंतु और तंत्रिका तंतु यानी नर्वस टिश्यू के बीच एक खाली स्थान होता है जिसे सिनेप्टिक क्लेफ्ट या गैप कहते हैं। मांसपेशी के सिरे पर लिगांड गटेड सोडियम चैनल्स होते हैं, जबकि तंत्रिका के सिरे पर कैल्शियम वोल्टेज गटेड चैनल्स होते हैं। तंत्रिका तंतु के बाहर सोडियम आयंस और मांसपेशी तंतु के बाहर कैल्शियम आयंस होते हैं। दोनों चार्ज के साथ रहते हैं जो कोशिकाओं के अंदर नहीं जा पाते, क्योंकि इन्हें तंत्रिका तंतु में उपस्थित असंख्य रिक्तिकाएँ जो है अंदर नहीं जाने देती। इसको वेसिकल्स ऑफ एसिटाइल कोलाइन कहा जाता है। इसके अलावा तंत्रिका तंतु में अन्य छोटी छोटी रचनाएं पाई जाती हैं जिसे हम माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। तंत्रिका तंतु के अंदर का चार्ज नेगेटिव रहता है और जैसे ही एक्शन पोटेंशियल जो है सेंट्रल nervous system से आता है तंत्रिका तंतु में यानी कि नर्वस टिश्यू में न्यूरॉन में आता है, जिसकी वजह से कैल्शियम आयंस जो है कैल्शियम वोल्टेज गटेड चैनल से तंत्रिका के अंदर आ जाती हैं, न्यूरॉन के अंदर, जिसके परिणाम स्वरूप वेसिकल्स यानी रिक्तिकाओं से एसिटाइल कोलाइन जो है, जो न्यूरॉन के अंदर एसिटाइल कोलाइन होता है बाहर निकलने लगता है और तंत्रिका व मांसपेशी के बीच की जगह जो सिनेप्टिक क्लेफ्ट होता है वहाँ पहुँच जाते हैं। वहाँ पहुँचते हैं तो मांसपेशी से तंत्रिका जुड़ जाती है और मांसपेशी के सिरे पर जो लिगांड गटेड सोडियम चैनल्स होता है वो खुल जाते हैं और यहाँ से सोडियम आयंस जो है मांसपेशी तंतु के अंदर आ जाते हैं, यानी कि एक्शन पोटेंशियल जो है मांसपेशी तंतु के अंदर आ जाते हैं और परिणाम स्वरूप मांसपेशी जो है क्या हो जाती है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। इसी को हम एक्शन पोटेंशियल कहते हैं। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में 25 MCQ questions. सभी क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। कोई भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।